Hey guys, welcome back to my channel. Guys, मेरा नाम है Sonali Saxena. अगर आप मेरे चैनल के लिए न्यू हैं तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर मैं makeup, fashion and beauty related content share करती हूँ। गाइस, आज की इस video में मैं आपको smokey makeup look create करके दिखाने वाली हूँ, जिसे आप किसी भी पार्टी में वेयर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस ब्यूटीफुल मेकअप को मैंने किस तरह से किया है। तो गाइस, इस मेकअप को करने से पहले आपकी जो स्किन है वो अच्छी तरह से साफ़ होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए। इसलिए मैंने अपने फेस को फेस वॉश से क्लीन कर लिया है एंड उसके बाद हमें टोनर का यूज़ करना है। मैंने यहाँ पर प्लम का टोनर लिया है और टोनर को आप अपने फेस पर लगाकर अच्छी तरह से थपथपा लेंगे ताकि आपकी स्किन में वो अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए एंड आपकी स्किन के जो ओपन पोर्स हैं वो क्लोज हो जाएँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पर सीरम का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ मैं विया नेचुरल्स का सीरम ले रही हूँ। गाइस, जितने भी प्रोडक्ट मैं इस video में यूज़ करने वाली हूँ उन सारे प्रोडक्ट के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से उन प्रोडक्ट को देख सकते हैं। नेक्स्ट मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करूँगी और मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं यहाँ पर Neutrogena का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ, जो कि ऑयल फ्री है, बिल्कुल भी आपकी स्किन को ऑयली नहीं बनाता है। लगाते ही बहुत ईजिली वो स्मज हो जाता है और ड्राई हो जाता है, लाइक आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर देता है। गाइज़, आप देख सकते हो इन सब चीज़ों को यूज़ करने के बाद मेरी जो स्किन है वो कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है और बहुत ही ब्यूटीफुल एंड सॉफ्ट लग रही है। तो इसी तरीके से अपना जो है बेस मैंने कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट हम यूज़ करने वाले हैं कंसीलर का। तो यहाँ मैं सबसे पहले आइज़ मेकअप करूँगी। आइज़ मेकअप करने से पहले कंसीलर लगाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर मैं मेबेलिन फिट मी का कंसीलर ले रही हूँ। कंसीलर को लगाकर अच्छी तरह से आइज़ के ऊपर मैंने स्मच कर लिया है एंड आफ्टर that मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मेबेलिन फिट मी का कॉम्पैक्ट। कॉम्पैक्ट से आप अपने कंसीलर को सेट कर लेंगे। कंसीलर को सेट करने के बाद यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ गाइस डॉक्टर टेप। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं। आ, मैं डॉक्टर टेप इसलिए यूज़ कर रही हूँ because doctor tape use करने के बाद जो आइज़ मेकअप है उसमें बहुत ही अच्छी शार्पनेस आती है, काफ़ी अच्छा नीट एंड क्लीन मेकअप होता है। बिकॉज़ मुझसे uh, जो है कंसीलर से वो चीज़ नहीं हो पाती है, इसलिए मैं यहाँ पर डॉक्टर टेप का यूज़ कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर गाइज ब्यूटी ग्लेज्ड का आई शेडो पैलेट लिया है, जिसमें से मैंने ये लाइट वाला ब्राउन कलर लिया है, जो कि लाइक ऑरेंज टोन भी दे रहा है। तो ये इस कलर को मैंने अपनी क्रीज पर लगाकर अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है। आप अच्छी खासी क्वांटिटी लेंगे और अच्छी तरह से उसे अपनी होल आइज़ पर लाइक अपनी क्रीज पर अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पर उसी आई शेडो पैलेट में से ब्लैक कलर ले रही हूँ और ब्लैक कलर को मैंने अपनी पूरी की पूरी आइज़ पर लगा लिया है और साथ ही मैंने एक दूसरे ब्रश से आ, अपनी जो क्रीज़ है वहाँ पर ब्लेंड कर लिया है ताकि अच्छी तरह से लाइक सफाई हो, मेरे जो आइज़ मेकअप है वो एकदम नीट एंड क्लीन लगे और उसमें एक सफाई आए। बिकॉज़ अगर आप ये चीज़ नहीं करेंगे, इस स्टेप को स्किप कर देंगे तो आपके जो आइज़ का मेकअप है उसमें वो इतनी सफाई नहीं आएगी। तो इस स्टेप को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, इसको ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट गाइज मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ फॉरएवर 52 का आई शेडो पैलेट। इसमें ब्लैक कलर है जो कि थोड़ा सा लाइक ग्लिटरी टाइप का आई शेडो है, ब्लैक कलर का, बहुत ज़्यादा स्पार्कल वाला नहीं है, बहुत हल्की हल्की सी लाइक ग्लिटर उसमें से शाइन करती है। तो यहाँ पर मैं ये वाला कलर ले रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा चीप भी नहीं लगेगा और बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगेगा और पार्टी लुक के लिए एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पर मैं इसे अपनी आइज़ पर लगा लूँगी ताकि मेरी जो smokey eyes है वो हल्की हल्की सी शाइन करे। नेक्स्ट गाइज मैं यहाँ पर करने वाली हूँ अपनी आईब्रोज़ को करेक्ट। तो यहाँ पर मैं ओरिफ्लेम की आ, किट ले रही हूँ जिससे मैं अपनी आईब्रोज़ को करेक्ट कर लूँगी। मैंने अपनी आईब्रोज़ को करेक्ट कर लिया है। नेक्स्ट गाइज मैं यहाँ पर कंसीलर का यूज़ करने वाली हूँ। कंसीलर को मैं अपनी लाइक जहाँ पर हमारे डार्क सर्कल्स होते हैं अपनी आइज़ के नीचे, वहाँ पर मैं कंसीलर लगाऊंगी, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमारा जो आई शेडो होता है वो आँख के नीचे गिर जाता है और उसकी वजह से हमारा जो मेकअप है वो लाइक फाउंडेशन है वो पूरा का पूरा ख़राब हो जाता है। तो कोशिश यही कीजिए जो आपका जो फाउंडेशन वगैरह है या नीचे का जो कंसीलर है वो आप बाद में लगाइए, पहले अपने आइज़ के ऊपर का मेकअप कीजिए। तो मैंने यहाँ पर कंसीलर लगा लिया है और कंसीलर लगा के मैंने उसे कॉम्पैक्ट से सेट कर लिया है। एंड अब मैं अपना जो है ब्लैक कलर को अपने लोअर लैश लाइन के नीचे लगाऊंगी। नेक्स्ट गाइज मैं यहाँ पर फाउंडेशन का यूज़ करने वाली हूँ। फाउंडेशन मैंने यहाँ पर कलर बार का लिया है। फाउंडेशन को आप डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पर लगा लेंगे और पूरे फेस पर लगाने के बाद आप उसे ब्रश की मदद से अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के लिए आप ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर लिया है और उसके बाद मैं यहाँ पर कॉम्पैक्ट का यूज़ कर रही हूँ। कॉम्पैक्ट का यूज़ करके आप अच्छी तरह से अपने फेस पर अपने फाउंडेशन को सेट कर लीजिए। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर ब्लश का यूज़ कर रही हूँ। गाइस ब्लश तो मैं आपका कलर को क्या गाइस ब्लश के कलर को मैं आपको क्या दिखाऊं, मेरा जो ब्लश है वो टूटा हुआ है और दिखाने के बिल्कुल भी लायक नहीं, इसलिए मैं इस ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। ब्लश वाले ब्रश का यूज़ नहीं कर रही हूँ बिकॉज़ उससे तो वो लग ही नहीं पाएगा। तो इससे मैं थोड़ा थोड़ा डॉट डॉट करके लगा रही हूँ और फिर उसे लाइक स्मच कर रही हूँ। और मैंने यहाँ पर आ, ये ब्लश लगा लिया है। गाइस सबसे पहले यहाँ पर मैंने अपने आइज़ मेकअप को कंप्लीट करने के लिए आई लैश कर्लर का यूज़ किया है ताकि मेरी आई आई लैशेज़ जो है थोड़ी सी कर्ल हो जाए। और नेक्स्ट मैं यहाँ पर मस्कारा का यूज़ कर रही हूँ।
उसके बाद मैं यूज़ करने वाली हूँ लिपस्टिक, और लिपस्टिक मैं यहाँ पर पैक की ले रही हूँ। लिपस्टिक का जो भी शेड है गाइज़ मुझे अभी याद नहीं है, लिपस्टिक का शेड मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लेना। तो गाइज़ मेरा जो मेकअप है वो कंप्लीट हो गया है। मैंने बस फॉल्स आई लैशेज़ लगाई हैं, नेक्स्ट और कुछ भी नहीं किया है। तो गाइज़ आई होप आपको जो मेरा मेकअप है वो पसंद आया होगा और एक एक स्टेप एक एक चीज़ आपको समझ आई होगी अच्छी तरह से। बट फिर भी गाइज़ अगर आपके कुछ भी क्वेश्चंस हैं या आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप गाइज़ आपको मेरा जो मेकअप है वो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये मेकअप पसंद आया और मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गाइज़ आज के लिए इतना ही। Thank you for watching my video.